नमस्कार दोस्तों, जय श्री महाकाल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे लौंग के कुछ खास उपयोग के बारे में। जी हां दोस्तों, किसी खास मौकों एयर त्योहारों पार किए गए ये उपाय बहुत ही चमत्कारी सिद्ध होते हैं। तो चलिए बात करते हैं उपयोग के बारे में करें। तो दोस्तों, शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को गुलाब के साथ साथ दो लौंग भी अर्पित करनी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यह उपाय बहुत कारगर माना गया है। इससे व्यक्ति के लिए धन लाभ के रास्ते खुल सकते हैं। यदि बहुत मेहनत के बाद भी आपके हाथ में धन नहीं टिक रहा है तो इसके लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। पांच लौंग लेकर उसे एक लाल कपड़े में बांध दें। अब इस कपड़े को धन के स्थान या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपकी धन संबंधी समस्याएं दूर हो सकती हैं। शनिवार के दिन घर में दिया जलाएं और इसमें तीन से चार लौंग डाल दें। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार ऐसा करने से साधक के सभी बिगड़े काम धीरे धीरे बनने लगते। घर के पानदान में रखी एक छोटी सी लौंग बहुत काम की चीज है। ये बड़ी से बड़ी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में ये बेहद उपयोगी है। इसका प्रयोग टोना टोटका में भी किया जाता है। लेकिन आज हम बात करेंगे लौंग के कुछ ऐसे उपायों के बारे में जो आपके लिए फायदेमंद होंगे। पूजा पाठ, पितृतर्पण आदि कामों में भी लौंग का इस्तेमाल किया जाता है। माना जाता है कि लौंग में सकारात्मक ऊर्जा होती है। ज्योतिष में भी लौंग से जुड़े कई उपाय बताए गए हैं। माना जाता है कि लौंग के उपाय करने से बड़ी से बड़ी समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है। अगर आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं तो आपको हनुमान जी की पूजा करते समय सरसों के तेल का दीपक जलाएं और इसमें दो लौंग डालकर उनकी आरती करें। इससे आपको कार्यों में सफलता मिलने लगेगी। अगर आप किसी जरूरी काम के लिए बाहर जा रहे हैं तो घर से निकलते समय मुंह में दो लौंग रखकर निकलें और वहां जाकर लौंग के कुछ अवशेष मुंह से फेंक दें। ऐसा करने से आपको कार्य में सफलता मिलेगी। यदि आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं तो धन की देवी मां लक्ष्मी को लाल गुलाब के साथ दो लौंग अर्पित करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है, साथ ही धन धान्य की कमी नहीं होती। यदि आपकी कुंडली में राहु केतु दोष है तो आपको हर शनिवार लौंग का दान करना चाहिए। साथ ही शिवलिंग पर भी लौंग अर्पित करें। ऐसा करने से राहु केतु के बुरे प्रभावों से मुक्ति मिलती है। यदि परिवार का कोई सदस्य बार बार बीमार पड़ रहा है या बुरी नजर लग गई है तो आप पांच साबुत लौंग लें और उसे सात बार सीधा और सात बार उल्टा वार कर जला दें। ऐसा करने से नजर दोष खत्म हो जाएगा। बीमारी से मुक्ति का उपाय, अगर आप अक्सर बीमार रहते हैं या आपके घर में कोई सदस्य किसी भी तरह की बीमारी से पीड़ित है तो डॉक्टर की दवाई के साथ साथ महाशिवरात्रि दिन सात बेर लें और दोपहर बारह बजे बीमार व्यक्ति के ऊपर से सात बार वार कर शिवलिंग पर अर्पित कर दें।
क्या आप
विश्वास करेंगे कि आपके खाने का जायका बढ़ाने वाली आपकी रसोई घर में रखी हुई छोटी सी काली मिर्च का दाना आपकी जिंदगी में चमत्कारी बदलाव ला सकता है और आपको रातों रात अमीर बना सकता है। तो क्या आप आर्थिक संकटों से परेशान हैं और आपके घर में लगातार धन की कमी बनी रहती है? दुख और गरीबी ने आपके घर में पैर पसार दिए हैं, माता लक्ष्मी आपसे रूठ गई है और नकारात्मक ऊर्जा और नकारात्मक शक्ति आपके घर में डेरा डालकर बैठ गई है। साथ ही क्या आपके घर में कई सारी बीमारियां एक साथ प्रवेश कर गई हैं और इन बीमारियों से निपटने का कोई भी रास्ता आपको दिखाई नहीं दे रहा, या फिर आपके घर परिवार के लोगों की तरक्की रुक चुकी है और उन्नति के रास्ते भी दिखाई नहीं दे रहे, तो क्या आपकी रसोई घर में काली मिर्च के दाने रखे हुए हैं? अगर हां तो आप खुशनसीब हैं, क्योंकि काली मिर्च के दाने वो कमाल कर सकते हैं जिन्हें देखने के बाद आप हैरान रह जाएंगे। और ऐसा कहना है हमारे Bagehswar dham sarkar पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का। गुरु जी का कहना है कि पांच काली मिर्च के दाने चुपचाप एक विशेष जगह रखने से आपकी जिंदगी में तरक्की के रास्ते तो खुल ही जाएंगे और आप मालामाल भी हो सकती हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं गुरु जी के बताए हुए काली मिर्च के विशेष उपाय, तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि हमारे जीवन में जितना प्रभाव हमारे कर्मों का होता है उतना ही प्रभाव हमारे भाग्य का भी होता है और हमारा भाग्य हमारी कुंडली के ग्रह नक्षत्रों पर आधारित होता है और इन्हीं ग्रह नक्षत्रों की दिशा हमारे जीवन को प्रभावित करती है। लेकिन गुरुजी का कहना है कि अगर हम पूरी आस्था और विश्वास के साथ कुछ विशेष उपाय कर लेते हैं तो हम अपने जीवन में चल रही उथल-पुथल को शांत कर सकते हैं और अपनी कुंडली के ग्रहों को शांत रख सकते हैं। और इसके लिए हमारी रसोई घर में रखी हुई काली मिर्च के छोटे-छोटे दाने विशेष लाभकारी साबित होते हैं। गुरुजी के अनुसार अगर आप एक महिला हैं और अपने परिवार की और अपने पति की भलाई चाहती है, उनकी तरक्की चाहती हैं, उनको मालामाल बनाना चाहती है, तो आपको काली मिर्च के कुछ विशेष उपाय जरूर करने चाहिए। तो जैसे कि गुरुजी का कहना है कि जो लोग कोई खास मनोकामना रखते हैं या फिर अपने जीवन में तरक्की पाना चाहते हैं, उन्नति करना चाहते हैं, ऐसे लोग यदि सूर्यदेव को अर्पित किए जाने वाले पानी में सात काली मिर्च के दाने डालकर उन्हें जल से अर्घ्य देते हैं तो उन्हें अपने कार्यों में सफलता मिलने लग जाती है। जो विद्यार्थी परीक्षाओं में बार-बार प्रयास करने के बाद भी सफल नहीं हो रहे हैं या फिर आपको आपकी मनचाही नौकरी नहीं मिल रही, अगर अपनी पसंदीदा कार खरीदना चाहते हैं या फिर अपना पसंदीदा व्यापार शुरू करना चाहते हैं या जिस व्यापार में जिस काम धंधे में हाथ डालते हैं उसमें उनको नाकामयाबी का सामना करना पड़ता है, तो वो लोग अगर तांबे के लोटे में कुछ काली मिर्च के दाने डालकर पानी भरकर सूर्यदेव को अर्घ्य देते हैं तो उनके यह सभी काम बनने लग जाते हैं और उनकी सभी मनोकामना की पूर्ति भी होती है।
जो है।
इसी के साथ बालाजी के परम भक्त हमारे गुरु जी का यह भी कहना है कि हनुमान जी कलयुग के रक्षक देवता कहे। इसी के साथ बालाजी के परम भक्त हमारे गुरु जी का यह भी कहना है कि हनुमान जी कलयुग के रक्षक देवता कहे जाते हैं। तो अगर आप धन प्राप्ति करने के लिए विशेष उपाय करना चाहते हैं तो आप मंगलवार वाले दिन एक पीपल का पत्ता लीजिए और ध्यान रहे कि पीपल का पत्ता आपको तोड़कर नहीं लाना है। या तो आप उसे एक दिन पहले तोड़कर रखिए या फिर नीचे गिरा हुआ अगर आपको पत्ता मिल जाता है तो आप वह पत्ता लेकर आइए। अब इस पत्ते पर आपको हनुमान जी के ऊपर चढ़ने वाले सिंदूर से हनुमान जी का मंत्र ओम हनु हनुमते नमः लिखना है। फिर इस पत्ते पर इलेवन लौंग, एक सुपारी, दो काली मिर्च, दो इलायची रखकर जनेऊ लपेट दीजिए और पूजा करते समय इसे हनुमान जी के चरणों में रख दीजिए। अब इस सिद्ध किए हुए पीपल के पत्ते को आप अपने घर की तिजोरी में रख दीजिए और हनुमान जी पर चढ़ने वाले सिंदूर से अपने घर के मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ स्वास्तिक बना लीजिए। ये उपाय माता लक्ष्मी को आपके घर में खींच लाएगा। इसके अलावा गुरुजी का कहना है कि काली मिर्च का उपाय करके आप अपनी कुंडली में शनि दोष को भी खत्म कर सकती हैं। तो अगर आपकी कुंडली में साढ़े साती या ढैया का योग है और शनिदेव आपको कष्ट दे रहे हैं तो ऐसे में आप एक काला कपड़ा लीजिए। काले कपड़े में आप पांच काली मिर्च के दाने और आर्सवा लेवन रखकर एक पोटली बना लीजिए। इसके बाद इस पोटली को किसी जरूरतमंद को दान कर दीजिए। ऐसा करने से आपको न केवल शनिदेव की कुदृष्टि से छुटकारा मिल जाएगा, बल्कि आपकी कुंडली में राहु केतु के दुष्प्रभाव भी खत्म हो जाएंगे और आप आर्थिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहेंगे। इसी के साथ गुरुजी का कहना है कि अगर आपको सफलता नहीं मिल रही है, आप बार-बार किसी काम के लिए जाते हैं लेकिन आपको सफलता नहीं मिलती या फिर कोई ना कोई रुकावट आ ही जाती है, आप जिस भी काम में हाथ डालते हैं आपका वो काम पूरा ही नहीं हो पाता, आपको असफलता का सामना करना पड़ता है। तो ऐसे में आप जब भी किसी शुभ काम के लिए घर से बाहर जाएं तो अपने हाथ में ग्यारह दाने काली मिर्च के जरूर लें और इसके बाद घर के मुख्य द्वार पर इन काली मिर्च को रख दीजिए और अपना दाहिना पैर इन काली मिर्च के ऊपर रखते हुए घर से बाहर निकल जाइए।